Hello friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आशा करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, चलिए आज बना लेते हैं गर्मियों के लिए कुछ खास रेसिपी। तो आज हम बनाएंगे बहुत ही सुंदर और बहुत ही टेस्टी सी दिखने वाली आइसक्रीम। ये जो आइसक्रीम है आपको बहुत पसंद आएगी और ये इतनी सॉफ्ट है कि आप देखते ही इसे बनाना पसंद करेंगे। तो चलिए देखते हैं ये super soft super tasty ice cream कैसे बनानी है। इसे बनाना बहुत ही सिंपल है फ्रेंड्स। इसकी जो रेसिपी है फटाफट से मैं आपको बताऊंगी, ज़्यादा कोई हमें तामझाम नहीं करनी होगी, बस सिंपल सी रेसिपी है और इस सिंपल सी रेसिपी में आपको बाज़ार जैसी आइसक्रीम मिलने वाली है। तो चलिए बनाते हैं। इसे आज हम बनाएंगे पपीता से। तो एक्चुअल में मेरे पास इस तरह से आधा पपीता बचा था, तो मैंने सोचा इसका कुछ ना कुछ तो किया जाए, इसलिए मैं इसकी आइसक्रीम ही बना दी। अब इसे अच्छे से बीच में से कट करके छिलका हटा के बारीक बारीक आप इसे चॉप कर लीजिएगा। अभी इसे रखते हैं साइड में। पैन में डाल दिया है एक गिलास दूध और हल्का जब बॉईल हो जाए तो चार छोटे चम्मच इसमें चीनी डाल दे और अच्छे से इसे घुलने दे। अब एक बाउल के अंदर आधा बाउल लिया है मैंने दूध, दो छोटे चम्मच कस्टर्ड पाउडर डाल दे और अच्छे से इसे घोल ले। अब फ्रेंड्स, कस्टर्ड आप कोई भी ब्रांड का ले सकते हैं। अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब अच्छे से मिक्स करने के बाद इसे हम डालेंगे दूध के अंदर। दूध हमारा अच्छे से बॉईल हो चुका है और चीनी भी घुल चुकी थी, तो अब हम इसके अंदर डाल के अच्छे से इसे पकाएंगे। हम तब तक इसे लगातार चलाते हुए पकाएंगे कि हल्का ये थिक ना हो जाए। तो आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से पक चुका है और हल्का थिक हो चुका है। बिल्कुल ही इसे ठंडा कर लेंगे। इस पर एक लेयर भी बन रही है, मतलब परफेक्ट ये बना है। अच्छे से ठंडा करने के बाद हमें करना क्या होगा, बिल्कुल अच्छे से ठंडा कीजिएगा फिर ही आपको इसे बनाना है। जो पपीता हमने काटे थे उसे मिक्सर जार में डाल दे और कस्टर्ड भी सारा डाल दे और अच्छे से मिक्सी को चला दे। तो हमारा ये जो पेस्ट है, मतलब घोल है, बहुत ही गाढ़ा हो जाएगा और बहुत ही परफेक्ट हो जाएगा। अब आप चाहे जिस कंटेनर में इसे बना सकते हैं, चाहे तो किसी बाउल में भी जमा सकते हैं। तो इसे सारे को निकाल के दो घंटे इसे जमने के लिए छोड़ दे और दो घंटे बाद हम वापस इसे चेक करेंगे। तो दो घंटे बाद मैंने इसे चेक कर लिया है, हल्का जमा है और हल्का ये लिक्विड है। तो इसी स्टेज पे हम दोबारा से इसे मिक्सी जार में डाल के अच्छे से एक बार इसे वापस से चलाएंगे ताकि हमारी जो ये आइसक्रीम है बहुत ही सॉफ्ट बने। तो फिर से डाल दिया है जार के अंदर आइसक्रीम को, फिर से हम थोड़ा सा इसे चला लेंगे। तो इससे बहुत ही क्रीमी और बहुत ही टेस्टी आइसक्रीम बनने वाली है। तो अच्छे से मैंने ये काम कर लिया है और फिर से हम इसे डाल देंगे उसी डब्बे के अंदर जिसमें हमने जमाया है। तो अब इसे डाल के हमें ओवरनाइट जमाना है। तो अच्छे से सारा निकाल लिया है पेस्ट। अब हम करेंगे क्या, इस आइसक्रीम को थोड़ा सुंदर बनाने के लिए मैंने घर की नॉर्मल जो मलाई होती है वो ले ली है, इस पर इस तरह से डाल दी है और हल्का टूथपिक से इस तरह से घुमा देंगे तो बहुत ही प्यारी डिज़ाइन बनेगी। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आपको पसंद हो तो करें वरना रहने दे। अब इसे ओवरनाइट जमने के लिए छोड़ दिया है। आप छः घंटे जमने के लिए छोड़ सकते हैं। अब जो मैंने डिब्बा लिया है, वैसे तो इसमें से ऐसे भी निकल जाएगी, पर मैं आपको तरीका बता रही हूँ। आप थोड़ा सा इस तरह से पानी में घुमाएंगे तो आराम से ये निकल के बाहर आ जाएगी। अच्छे से मैंने इस तरह से इसे निकाल लिया है। बहुत ही कमाल की बनी है, इसके लिए कोई शब्द नहीं है। आप चाहे जैसे इसे कट कर सकते हैं। तो आपको ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और आप भी इस गर्मियाँ बना के इसे एंजॉय कीजिएगा। मैं इसे एंजॉय करती हूँ। Thank you so much friends.